हेलो गाइस, वेलकम बैक डैक्स अबबानी येटोब चैनल गाइस आज जो हम बात करेंगे हैमर अफ़ तोर और मैंफोर्स टैबलेट इन दोनों में से किसको लेना चाहिए, इन दोनों में से कौन सा बेस्ट है आदमियों के लिए और कौन सा नहीं लेना चाहिए अगर इनको लेते हैं, तो कया इनके side effects आते हैं, कैसे इनको खाना चाहिए और क्यों नहीं खाना चाहिए क्या क्या इसके नुकसानात होते हैं और क्या थरीका होता है इसको खाने का पूरा मैं आपको इन दोनों के बारे में डेटेल में बताऊँगा तो वीडियो को लास्ट तक देखें, लास्ट तक देखें तो आपको पूरा समझ में आएगा चलेगा इस मिना देटी को सुरू करते हैं वीडियो मैं हूँ Dr. सुलेमान और आप देख रहे हैं Dex Rabbani YouTube चैनल आज जो हम बात कर रहे हैं, दो प्रोड़क्ट के बारे में जैसे कि जो Hammer of Thor होता है, जो कि Manth Health के लिए Performance बढ़ाने के लिए Electrive Disfunction के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है जो प्रोड़क्ट के बारे में बात करें वो है Manforce Tablet यह Manforce Tablet जो इसको भी टाइमिंग बढ़ाने के लिए अपने partner के पास जाने से पहले इसको लेते हैं लेकिन इसमें दोनों में कौन सी best होती है, यासे Hammer of Thor है तो Hammer of Thor को बोलते हैं कि size बढ़ाने के लिए भी इसको लिया जाता है इसके बारे में बताऊंगे, इसमें मैंने और भी बहुत सारी वीडियो बनाके अपलोड कर दी है कि original आपको कहां से मिलेगा, कैसे खरीदे हैं इसको original और इसको खाना चाहिए और नहीं खाना चाहिए, क्या पहचान होती है इसको बताऊंगे, इसको बताऊंगे, इसको नहीं लेना चाहिए तो सबसे पहला बात करते हैं, दोनों में से कौन सा खाएं और कौन सा नहीं खाएं तो मैं आपको यहीं बोलूँगा अगर आप normal हैं और आपको कोई दिक्कत नहीं है अगर आपने partner के पास जाते हैं आपको normal timing 10-15 मिनट है तो आपको नहीं hammer of thore खाने की जरूवत है और नहीं manforged tablet को खाने की जरूवत है यह इतना time जो होता है enough होता है दोनों tablet मेंसे किसी को न खाएं ना hammer of thore capsule को ना manforged tablet को अगर आप खाएंगे तो आपकी इसकी धीर दीर आदत लग जाए और आगे चलके आपका बिना tablet के इतना time भी नहीं रहेगा जिससे कि आपको इस tablet को regular खाना पड़ेगा और आपकी body में weakness आती जाएगी तो मैं ही बोलूँगा अगर आपको को परिशानी हैं तो भी इसको लें वो भी डॉक्टर के पास आप जाएं और डॉक्टर से पता करें कि इस tablet और इस capsule खाना चाहिए नहीं डॉक्टर आपको बताएगा कि आपकी condition देखने के बाद में कि यह आपको लेना है यह नहीं हैमर ओफ थोर को ऐसे नहीं खाना चाहिए डॉक्टर अगर आपको काईडेस करेगा डॉक्टर आपको प्रिस्काइब करेगा तभी लेना है मैंफोस टैबलेट यह तो आपको ओबटा काउंटर मिल जाती हैं बहुत सारे मेडिकल पर जाएंगा आपको मिल जाएगी आप ग कोई मौटा है और इसका हाट Is으로 Cat अगर वो इस टैबलेट को लेता है मैंफॉस टैबलेट को तो सके अश्याधा बढ़ जाएगी यह ठाब जाती है किहां मैं और दुकर बड़ा इता जैसे आपकी उमर बित्य की 40-45 साल के बाद में इनकी प्रोपर आप एडिक्ट हो जाएंगे इसके बिना ले आप कुछ नहीं कर पाएंगे तो मैं बुलूँगे इसको कुछ से कभी नहीं लेना है अगर आप बिल्कु ठीक हैं तो इनको बिल्कुल नहीं लेना है क्योंकि इनके साइड इफक्ट यही आते हैं कि आप इसके एडिक्ट होते जाएंगे और इसके बिना कुछ नहीं कर पाएंगे आपको फिर लेना ही पड़ेगा, हर हाल में लेना पड़ेगा इसलिए अबोइट करें जब तक हो सकता है इस से दूर रहें और ना खाने की कोशिश करें अगर ज़रुद पड़ती है कि अगर हाँ इसको लेना है तो ठीस से इसको ले तो ये गाइस मैंने बता है आपको Hammer Up Thor और Manforce Tablet के बारे में क्या-क्या difference होता है और क्या-क्या इसके नुक्सान होता है और इसको लेना चाहिए या नहीं खाना चाहिए अगर आप पूरा डिटेल में बताती है होप सब्सक्राइब करेंगे और बहुत जादा मोटिवेशन मिलेगा और मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए और भी बहतर वीडियो बनाके अपलोड करेंगे चले गाइस ऐसे नौलेजल वीडियो के साथ मिलते हैं अगली वीडियो मे झाल